अगर आप टैरो में, ऑकल्ट में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज़ भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और इसी से ही रिलेटेड अगर कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। अब देखिए, अगर आप व्हाट्सएप करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा क्योंकि कॉल्स एट टाइम्स मिस हो जाती हैं, लेकिन व्हाट्सएप आप करते हैं तो आपको जवाब ज़रूर मिलता है। और अगर आपका टैरो ऑकल्ट में बहुत इंटरेस्ट है लेकिन अभी आप सीखने के मूड में नहीं हैं, आप मेरा फ्री वेबिनार ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको जानने को मिलेगी। और इन दोनों के ही लिंक्स यानी कि टैरो सर्टिफिकेशन और वेबिनार के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए जून 2024 की लव टैरो रीडिंग। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि जून मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, क्या आप महसूस करेंगे, फाइनली अगेन जून मंथ में आप दोनों के बीच में क्या रह रहा है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो टैरो रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, मून साइन हो या फिर सन साइन हो। तो चलिए जी देखते हैं कि जून मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। चलिए Capricorns, आप लोगों के लिए देखें कि जून 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली जून मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं eight of coins reverse and dedications. और ये कार्ड सबसे पहली चीज़ कहते हैं कि कुछ टाइम से या फिर जून स्टार्टिंग में या तो आपको ऐसे लग रहा है कि बहुत ही डिवोशन, बहुत ही डेडिकेशन के साथ आपने अपने Partner को चाहा, आप इस Relationship में रहे, या फिर इस तरीके की एनर्जीज आपकी रह रही हैं, यानी कि आपकी तरफ से बहुत एक डिवोशन, बहुत एक डेडिकेशन Partner के लिए रह रही है। और हो सकता है कि जितना एफर्ट आप कर सकते हैं आप उससे भी ज़्यादा एफर्ट कर रहे हैं, या फिर कुछ के लिए ऐसा हो सकता है कि पीछे आपने बहुत एफर्ट किया इस Relationship के लिए और कहीं जून स्टार्टिंग में आप थोड़ा सा मायूस हो रहे हैं, या फिर थोड़ा सा आपको ऐसे लग रहा है कि भाई अब कितना एफर्ट करेंगे, वो आउटकम नहीं मिल रहा, वो रिजल्ट नहीं मिल रहा। देखिए यहाँ पे एट ऑफ कॉइन्स का कार्ड रिवर्स है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। और इसीलिए शायद टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि कुछ चीज़ों को एंड करके एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं और कहीं ये आपके लिए बिल्कुल भी आसान नहीं हो रही है, काफ़ी इश्यूज, मसले आप फेस कर रहे हैं। अब देखिए ये एंडिंग बिगनिंग सब Capricorns के लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए हो सकता है जो भी चीज़ें आपको बॉदर कर रही हैं, आपको परेशान कर रही हैं, या फिर कुछ के लिए हो सकता है इस Relationship में जो भी इश्यूज, मसले हैं उनको एंड करके नए सिरे से Partner के साथ एक बिगनिंग करना चाह रहे हैं।
और कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि किसी ना किसी लेवल पे इस Relationship को ही एंड करना चाह रहे हैं। और देखिए ये जनरल रीडिंग है, फिर से कहूँगी थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। अगर you know किसी लेवल पे इस Relationship को एंड आप करना भी चाह रहे हैं तो डीपर लेवल के लिए can't stop thinking of you का कार्ड कहता है कि जितनी भी आप कोशिश कर लें ख़त्म करने की, Relationship को एंड करने की, आप कहीं इसमें कामयाब नहीं हो पा रहे हैं। बार बार आपका ध्यान आपके Partner की तरफ चला जाता है। आप जितनी भी कोशिश करें उनके बारे में ना सोचें, फिर you know उनका ख्याल, उनके थॉट्स आपके मन में आ जाते हैं। और देखिए मैं ये नहीं कह रही हूँ कि ऐसा आप कर रहे हैं, ऐसा आपके you know एक सोच रह सकती है या फिर you know ऐसा एक आप करना चाह सकते हैं, लेकिन फिर से कहूँगी शायद आपके लिए बहुत मुश्किल हो रहा है, बहुत डिफ़िकल्ट हो रहा है। इसके लिए सब Capricorns के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन यहाँ पर can't stop thinking of you का कार्ड बहुत ही क्लियरली बता रहा है कि आप उनके ख्यालों से अपने आप को आज़ाद नहीं कर पा रहे हैं। जितनी भी कोशिश करें उनके बारे में ना सोचें, बार बार उनके ख्याल आपके मन में आ जाते हैं। और कहीं देखिए एंड जून के लिए नाइन ऑफ कप्स का, nine of coins, sorry nine of coins का कार्ड कहता है कि थोड़ा सा you know आप चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर इंडिपेंडेंट बनना चाह रहे हैं। होता है ना जब हम किसी से प्यार करते हैं, हम इतना इमोशनली, मेंटली, फिजिकली उनके ऊपर डिपेंड हो जाते हैं कि जब तक उनसे बात नहीं होती हमें अच्छा नहीं लगता है, जब तक हम उन्हें देख नहीं पाते हैं हम थोड़ा सा उदास या फिर मायूस रहते हैं या किसी चीज़ में मन नहीं लगता है और हमें लगता है कि भाई हमारी ज़िंदगी का पूरा कंट्रोल ही उनके हाथ में चला गया। तो कहीं एंड जून में आप इसी कंट्रोल को वापस लेते हुए दिख रहे हैं। आपके मन में बहुत ऐसा एक ख्याल आ सकता है कि बस बहुत हो गया, अब थोड़ा सा ना खुद को इंडिपेंडेंट करना है, मतलब इमोशनली, मेंटली, फिजिकली किसी भी लेवल पे अगर डिपेंडेंसी है तो उसको ख़त्म करना, और शायद किसी हद तक आप कर भी पा रहे हैं। हालाँकि देखिए फिर से कहूँगी सरफेस लेवल के लिए एंड जून में आप कामयाब हो रहे हैं, लेकिन मन ही मन के लिए बोथ स्टिल इन लव का कार्ड कहता है कि आपको ऐसे लग रहा है कि भाई जितना भी आप उनसे बात ना करें, बात ना करें is not the right thing, क्योंकि देखिए जनरल रीडिंग है, सब Capricorns के लिए डिफर करेगा, बट you know independent आप बन जाएं, आप इमोशनली मेंटली उनके ऊपर डिपेंड ना हो, बट डीपर लेवल के लिए बहुत एक प्यार, बहुत एक मोहब्बत आप उनके लिए महसूस करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए ओवरऑल देखूं तो कहीं जून स्टार्टिंग में या तो आप बहुत एफर्ट कर रहे हैं या फिर आपको लग रहा है कि भाई जितना भी डिवोशन डेडिकेशन है थोड़ा सा एफर्ट कम करें क्योंकि वो रिजल्ट नहीं मिल रहा है। और इसी जद्दोजहद में कहीं मिड जून आपका काफ़ी ख़राब जाता हुआ दिख रहा है एंड एंड जून में कहीं आप अपने आप को इन्हीं एनर्जी से बाहर निकालते हुए दिख रहे हैं।
और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं juggling and knight of wands reverse. और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कह रहे हैं कि आपके Partner ना in and out, up and down होते हुए दिख रहे हैं। होता है ना कोई इंसान ना तो पूरी तरीके से आता है ना पूरी तरीके से जाता है। एंड ट्रस्ट मी, ये टॉक्सिक एनर्जी की डेफिनेशन होती है, क्योंकि जब एक इंसान बहुत अच्छे से आपसे बात करके एक क्लियर जस्टिफिकेशन देकर आपको ना कह देता है या फिर you know express करता है कि वो इस Relationship में आगे नहीं बढ़ पाएगा या नहीं बढ़ पाएंगे, तो कहीं आपको बहुत बुरा लगता है, आपके लिए बड़ा टफ होता है, लेकिन आपको एक क्लोजर मिलता है और आप अपने मन को समझा लेते हैं। लेकिन जो इंसान ना आता है ना जाता है, उससे गलत, उससे बुरा कुछ नहीं होता है और यही टॉक्सिक एनर्जी होती है। तो कहीं कुछ इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। देखिए I am sorry, मैं आपके Partner को टॉक्सिक नहीं बोल रही हूँ। कभी-कभी सिचुएशन सर्कमस्टांसेस भी ऐसे होते हैं, कभी-कभी इंसान का नेचर होता है। अब ये जनरल रीडिंग है, सब Capricorns के लिए डिफर करेगा, बट डेफिनेटली कहीं you know June mid तक या फिर बोलूँगी जून एंड तक ही उनकी कहीं एनर्जीज में एक स्टेबिलिटी नहीं रहती हुई दिख रही है, इन एंड आउट होते हुए दिख रहे हैं। जगलिंग मीन्स कभी ऊपर कभी नीचे, कभी हाँ कभी ना करते हुए दिख रहे हैं। बहुत सारी चीज़ों को बैलेंस करना चाह रहे हैं। और कहीं जून स्टार्टिंग में फाइव ऑफ कॉइन्स का कार्ड कहता है हो सकता है कि थोड़ा सा आपको ब्लॉक कर दें। अब देखिए ये थोड़ा सा ब्लॉक करना भी सबके लिए डिफर करेगा। कुछ Capricorns के लिए हो सकता है कि लिटरली आपके Partner आपको सोशल मीडिया पे ब्लॉक कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है सोशल मीडिया पे ब्लॉक नहीं किया है लेकिन उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, उतना अपनी एक्टिविटीज़ में अपनी चीज़ों को आपको, आपको इंक्लूड नहीं कर रहे हैं, आपको इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं। एंड देखिए एंड जून के लिए टेन ऑफ कॉइन्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि उनकी फैमिली या फिर you know जो भी बड़े हैं, सोसाइटी, जिस रिलीजन को वो बिलोंग करते हैं, उनकी तरफ से एक इन्वॉल्व इन्वॉल्वमेंट इंटरफेरेंस रहती हुई दिख रही है। और कहीं देखिए ये कार्ड रिवर्स है तो नेगेटिव इन्वॉल्वमेंट इंटरफेरेंस रहती हुई दिख रही है। और शायद इसीलिए मेल रनिंग का कार्ड कहता है कि जो भी मेल हैं इस Relationship में, या तो वो एस्केप कर रहे हैं, वो भाग रहे हैं, या फिर Capricorns आपके Partner कहीं Relationship से एस्केप करते हुए दिख रहे हैं, या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि एस्केप करना चाह रहे हैं। कुछ चीज़ें हैं जिनको अपफ्रंट होके नहीं डील कर रहे हैं, जिनको सामने से नहीं डील कर रहे हैं। कहीं फिर से कहूँगी एक एस्केपिज्म वाली एनर्जीज उनकी रहती हुई दिख रही हैं, जैसे कि कुछ चीज़ों को इग्नोर कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं। अब देखते हैं कि जून मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जून स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे move on and four of swords के कार्ड्स हैं और ये दोनों ही कार्ड्स कहते हैं कि कुछ खास इस Relationship में एक्टिविटी नहीं होती हुई दिख रही है। फोर ऑफ सोर्ड्स का कार्ड बहुत ही क्लियरली चीज़ों से विड्रॉ करने की बात करता है, बैक सीट लेने की बात करता है। तो आप दोनों ही, आप दोनों में से कोई एक you know actively चीज़ों में नहीं इन्वॉल्व कर रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए मूव ऑन का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक मूव ऑन करना चाह रहे हैं।
एंड देखिए यहाँ पे जून मंथ की एनर्जीज में भी मिड जून बहुत ग्रेट नहीं रहता हुआ दिख रहा है, या फिर मैं कहूँगी कुछ के लिए काफ़ी ख़राब रहता हुआ दिख रहा है। तो इस टाइम पीरियड पे आपने अपने गुस्से पे काबू रखना है, आपने थोड़ा सा ध्यान देना है कि जोश में होश ना खोएं और कैसे एक पीस ऑफ माइंड मेंटेन कर सकते हैं, कैसे थोड़ा सा अपने मन को शांत रख सकते हैं, उस पर फोकस करना है। देखिए मैं ये नहीं कह रही हूँ कि अगर आपको गुस्सा आ रहा है, फ्रस्ट्रेशन आ रही है तो आप कहीं उसका वेंट आउट ना करें या फिर उसको मन ही मन सप्रेस कर दें, बट एक तरीका होता है क्योंकि कभी-कभी जब वो बहुत एग्रेसिव हो जाते हैं और लड़ाई बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो फिर छोटी-छोटी सी चीज़ें भी बड़ी लगने लगती हैं और कोई मुद्दा होता नहीं है लेकिन मुद्दा बन जाता है और इनफैक्ट मैं कहूँगी अच्छी ठीक-ठाक चीज़ें ख़राब हो जाती हैं। तो यहाँ पे देखिए टॉवर का कार्ड कहीं एक, अ, blast, blast is actually not the right word, यहाँ पे कहने का मतलब है कि कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि बहुत गंदी वाली लड़ाई हो सकती है। तो इस टाइम पे जो भी डिस्कशन नेगेटिव डायरेक्शन में जा रहा है उसको अवॉइड करें। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई चीज़ आपने सप्रेस करके रखी, वो एकदम से वेंट आउट कर दी, अब ये लव भी हो सकता है, गुस्सा भी हो सकता है और तरीका थोड़ा सा गलत है। और कुछ के लिए हो सकता है कि आपको ऐसी फीलिंग हो रही है कि भाई इतनी शिद्दत से, इतने प्यार मोहब्बत से जो भी बनाया वो सारा टूट गया। और देखिए कुछ के लिए, मैं फिर से देखिए रिपीट कर रही हूँ, कुछ के लिए, सबके लिए नहीं, ब्रेकअप वाली भी एक सिचुएशन रह सकती है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि ब्रेकअप होगा, बट येस वैसी सिचुएशन रह सकती है। और डीपर लेवल के लिए ड्रीम्स का कार्ड कहता है शायद किसी लेवल पे आपके ख्वाब टूटते हुए दिख रहे हैं, लेकिन एंड जून में कहीं चीज़ें किसी लेवल पे ठीक हो रही हैं। रिट्रीट का कार्ड कहता है या तो you know reconcile हो रहा है आप दोनों के बीच में, या फिर आप दोनों में से कोई एक बैक स्टेप ले रहे हैं, यानी कि विड्रॉ कर रहे हैं, उनको लग रहा है कि बस बहुत हो गया, अब इस Relationship में आगे नहीं बढ़ा जाएगा। और किंग ऑफ कॉइन्स का कार्ड कहता है कि बहुत प्रैक्टिकल, बहुत रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं, कहीं स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, कहीं कैसे you know एक, अम, चीज़ें बैलेंस्ड रहें उस पर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। तो ये था Capricorn आप लोगों के लिए जून 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।